12 साल का हुआ सिंगम आज़ेवगन और काजोल का लाडला युग स्टन्ट बाजी में पापा के नक्षक कदम पर है युग पीएम मोदी भी है ननहे स्टन्ट मास्टर युग देवगन के फैन काजोल और आज़ेवगन की बेटी नियासा देवगन तो बॉलिवुड में डेब्यू किये बिना ही खबरों में चाही रहती है नियासा की फैन फॉलोइंग जबर्दस्त है नियासा की हर तस्वीर और वीडियो वाइरल होने में देर नहीं लगती वहीं काजोल और आज़ेवगन के बेटे युग भी फैन फॉलोइंग के मामले में अपने ममी पापा और बड़ी दीदी से ज्यादा पीछे नहीं है उनके फैन्स के लिस्ट में एक ऐसा नाम भी शामिल है जिसके बारे में जानकर आप भी युग के मुरीद हो जाएंगे वो शक्स कोई और नहीं बलकि देश के प्रधान मंत्री और सबसे पॉपुलर नेता नरेंद्रि मोधी है 13 सितंबर को आजे और काजोल के लिटल रॉक स्टार युग का जनम दिन होता है इस साल युग 13 साल के हो गए हैं तो युग के जनम दिन पर हम आपको बताते हैं कि क्यूं और कैसे पीए मोधी युग के फैन हो गए दरसल ये किस्सा दो साल पुराना है युग के दस्वे जनम दिन पर आजे देवगर ने अपने बेटे की कुछ तस्वीरे ट्वीटर पर पोस्ट की थी तब आजे ने तस्वीरों के जरिये बताया था कि युग ने अपने दस्वे जनम दिन पर दस पोधे लगाए हैं नेचर के लिए युक की ये अवेरनेस देख मोधी भी इंप्रेस हुए बिना नहीं रह पाये थे। वहीं कुछे दिन बाद यानी के 17 सितंबर को जब आजे देवगर ने पीए मोधी को जनम दिन की बधाई देने के लिए ट्वीट किया था, तब पीएम ने आजे की विशिस का जवाब देते हुए अपने ट्वीट में खास तोर से युक का नाम भी मेंशन किया था। 12 साल के युक स्टंट्स करने के मामले में बिलकुल अपने पापा पर गए हैं या यू कहें कि आक्शन स्टार टाइगर श्रॉफ को वो टक कर देते हैं। खुद अजे ने अपने बेटे युक का एक वीडियो सोचल मीडिया हैंडल पर पोस्ट किया था। उस वीडियो में युक को जिम के अंदर एक हाथ के साहरे फ्लिप मारते हुए और कई सारे स्टंट्स करते देखा गया था। युक पुश अप से लेकर काट वील यहां तक की कला बाजिया भी पलक जपकते ही कर लेते हैं। युक फ्री स्टाइल काट वील में एक्सपर्ट है। आप भी ये वीडियो देखेंगे तो युक देवगन के फैन हो जाएंगे। युक को राफ्टिंग और स्विमिंग का भी काफी शौक है। खुद अजय मानते हैं कि कई मामलों में उनके बच्चे उनसे आगे हैं। एक और इंट्रिव्यू में अजय ने बताया था कि युक टेकनॉलिजी के मामले में काफी माहिर हैं। और फोन से जुड़ी उनकी हर प्रॉब्लम को मिन्टों में ठीक करतेते हैं। कहना पड़ेगा कि 12 साल के युक अभी से इतना होनहार हैं। तो जरा सोचिए कि जब वो यंग एज में आएंगे तब क्या-क्या कमाल दिखाएंगे। Bureau Report E24